प्रिये बच्चो पिछली बार हमने पाठचार तूंगी किनात पड़ा थे उसके अभ्यास के प्रश्णोपतर आज आपको गर रहा हूँ आपके सामने पाठचार और पाठच दोनों के अभ्यास आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से करवाँगो ध्यान देखे आप अपनी कोपी में करेंगे पाठचार में पहला प्रश्ण है इस गीत की पहली पंक्ती में भक्तिने भगवान के साथ किसकिस सम्मंद को बताया है तो बड़ा असान सा उत्तर है बच्चों पीतू मातू सहायके स्वामी सखा यानि रहुख साता मारा क्या संबंद है पीतू पिता मातव मातू माता सायक सहायता करने वाला स्वामी मालिक सखा मतलम मित तो अब आप आईए इस कांसर लिखते हैं इसमें लिख लेंगे प्रश्ण एक का उत्तर कि इस गीत की कि पहली पंक्ती में प्रक्तने बगवान के साथ पिता माता सहाय स्वामी और मित के सम्मंग को बताया है दूसरा प्रश्ण वच्चो प्रमात्मा बे सहारों का सहारा ये भाव मित की किस पंक्ती से प्रगट होता है तो दूसरी पंक्ती है वैटे जिनके कच्चो और अधार नहीं जिनका कोई सहारा नहीं है उनका सहारा प्रम्पिता प्रमात्मा यानि उनके आपकी रखवाले है तो आप इसमें उत्तर लिख देंगे प्रमात्मा बे सहारों का सहारा है यह है भावगीत की दूसरी पंक्ती से तीसरा प्रशन जो प्रमात्मा को भूल जाते हैं क्या उन्हें प्रमात्मा भूला देता है नहीं बच्चो आपको समझाया था मैंने जैसे हम अपने मात्तático पेटा को खेल hay kood account में अपने कारियों में थोड़ी देर क लिए जाए लेकिंगर हमारे मात्तार हमें नहीं भून प्रम प्रमात्मा हम सब उनके पुत्र और पुत्रिया हैं हमारा उसी प्रकार से जैसे आपके मेरे माता-पिता मेरा आपका ध्यान रखते हैं ऐसे वो प्रभु मेरा आपका हमेश्वा ध्यान रखता है तो यहां उतर लिख लेंगे जो परमात्मा को बूल जाते हैं परमात्मा उन्हें कि नहीं भूलता है तो यह वच्चों पार्च चार भी हो गए तीनों तीनी प्रश्ण थे अब पार्च चार के मैं आपको प्रश्ण उत्र गराता हूं यह आप लिखेंगे है कि अगरे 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 आपको पार्च चार वेटे आर्यों समाज के नियम यह वी वीडियों के माध्यां से आप समझ गए होंगे अब इसके बाद इसके प्रश्ण पहला प्रश्ण आज में समाच के पहले लिया दूसरे नियम को लिखो तो वच्चों यह नहीं है इसमें दोनों ही नियम आपको लिखने मैं दोनों यहां पर लिख देता हूं कि एक का उत्तर कि पहला नियम कि सब सब्सक्राइब लिख दिया कि और कि जो पदार्थ कि विद्या से कि जानी जाते हैं कि उन्र सब्सक्राइब आधी मून परमेश्वा है कि दूसरा नियम भी आपको लिखना है कि दूसरा नियम है कि इसी का पहला नियम यह हो गया दूसरा ही है कि इस्वर सच्चिदानन्द स्वरू निराकार सर्वशक्तिमार नियाइगारी दयालू अजन्मा अनन्थ निर्विकार अनाधी अनुपम सर्वाधार शर्वेश्वर सर्वेश्वर सर्वांतरियामी आजर अमर हम है नित्य पवित्र और अब आगे कार्ण उपर देंगे इसको लिखेंगे यह मैं मिटा रहा हूंगे नित्य पवित्र और और स्रिष्टी करता है उसी की उपासना योग यह है दूसरा प्रश्ण वच्चों आर्यस समाज के दूसरे नियम के आधार पर इस्वर की विशेश्थाओं का उल्लेक करें तो आप लिखेंगे बटार प्रश्ण दों का उत्तर और है परमपिताग परमात्मा सक्चित्र आनंद शुरूब है उस परमात्मा का कोई आकार नहीं है सभी प्राणियों को उनके कर्मों के अनुसार हल देने से वह परमात्मा न्याइकारी है वह सभी पर दया करता है इसलिए वह तयालू है इतना लिखेंगे इसका आगी का अंसर मैं आपको अगली उसके दे रहा हूं वह परमात्मा कभी जन में नहीं लेता इसलिए वह अजन मा है वह परमात्मा वह परमात्मा सर्वाधार सर्वाधार सर्वेश्वर सर्वव्यापद सर्वाधार सर्वाधार्यामी अजर अमर अभे नित्य पवित्र सर्वाधार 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 सर्वाधा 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 निर्का अर्थ है दिना विकार का अर्थ है परिवर्थन परमात्मा सदा एक सदा है नावे बढ़ता है ने खटता है वह सदा आनंद श्वरुप है आनंद श्वरुप है वह एक सदा आनंद श्वरुप है और सुद्द श्वरुप है वह है मनुश्यादी के समान जवान और बुठा आनंद आता है श्वर्ण श्वरुप श्वरुप प्रीव यह की रवाँ यह हो गया वेटे कोश्चन नमबर तीन कांसर अब आजाए यह चोथा कोश्चन उसी की उपासना करनी हो गया है इसका आशे आपको बताना है यह मैं मिटा देता हूँ यह कर लिया होगा आपने इसमें लिकेंगे इसवर सची दानंगे स्वारू नेराकार सरुषक्तिमान न्यायकाई बैयालू अजन्मा अनंद निर्वीकार अनाधी अनुपम सर्वाधार सर्वेश्वर सर्व्यापद सर्वांतर यामी अजर अमर अब है नित्य पवित्र स्रिष्टी करता है अब इसके बाद इसकी दो नाएं नीचे लिखेंगे इन गुनों शेप युक्त केवल परमात्मा यी है हम सब को उसकी ही उपास ना करनी चाहिए एक लाइन और आएगी बटा इसकी वो मैं अगले उसके बोड़ती देगा हम आपको तब यह कोश्चन नम्मर चार कंप्लीट हो जाएगा यह लिखेंगे आप अख्री लाइनेट इसी देवी देवता आदी की नहीं अब लास्ट कोश्चन है आदी मूल का अगुप्राय समझाईए तो आदी मूल वतलब बेसिक हमारा आधार क्या है सारी नोलिज का सारी जीवन का तो हमारा आधार परम्पिता परमात्मा है तो आए इसका उत्तर हम लिखते हैं रश्चन दुवारा में रिपीट करता हूं कि आदी मूल का अभी प्राय बताईए उत्तर लिखेंगे रश्चन पांच का मनुष्य विध्यान के बल पर अने खूजिंग कर रहा है इन खूजिंग के द्वारा उसने बिद्यूद सकती बिद्यूद सकती मतलब बच्चो इलेक्रिक पावर बिद्यूद सकती आउन शक्ती माने न्यूकिलियर पावर वास्प शक्ती माने बच्चो इस्टीम पावर कथा रेडियम आदी पता अंत्रों का पता लगाया है इसका भी आदी मूल परमेश्वर है मनुष्यने आनम्त प्रम्भांड में आनेख सूर्यों तथा अनेख ग्रहों का पता लगाया है इन श्रबतो निर्मान करने वाला भी परमात्मा है यह बच्चो आपका कोश्चन नमबर आज कंप्लीट हो गया इसी के साथ लेसन चार पाँच के सारे कोश्चन कंप्लीट कर दिये वीडियो के पहले पार्ट में लेसन चार के कोश्चन अनसर है वीडियो में इस दूसरे पार्ट में लेसन पाँच के कोश्चन अनसर है आप इनको समझिए अच्छे से अपनी कोफी में कीजिये, Best of luck, thank you